आज मैं आपको एचसीजी इंजेक्शन के बारे में बताने वाले हूँ। एचसीजी इंजेक्शन क्यों देते हैं और कब देते हैं। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए गए हैं। लास्ट टू पॉइंट्स आपके लिए बहुत ही बेनिफिट देने वाले हैं और इसी के साथ आपको एक बोनस टिप भी मिलने वाली है। इंजेक्शन एचसीजी जो भी महिला फर्टिलिटी ट्रीटमेंट लेती है, यानी प्रेगनेंसी के लिए ट्रीटमेंट लेती है, महिला को ये इंजेक्शन लगाया जाता है। इसी इंजेक्शन को ओवुलेशन इंजेक्शन या फिर ट्रिगर्ड इंजेक्शन भी कहते हैं। एचसीजी इंजेक्शन जब महिला का जो एग होता है वो एक प्रॉपर साइज में आ जाता है, यानी 18 से 22 mm तक आ जाता है, तभी एचसीजी इंजेक्शन लगाया जाता है। अगर एग का साइज 15 या 16 mm तक है, यानी कम है, तब एचसीजी इंजेक्शन बिल्कुल भी नहीं लगाते हैं, क्योंकि ये, ये एक प्रॉपर एग का साइज नहीं होता है। इसी वजह से डॉक्टर 18 से 22 mm तक आ जाने के बाद ही इंजेक्शन लगाया जाता है। एचसीजी इंजेक्शन का क्या काम होता है? एचसीजी इंजेक्शन का काम ये होता है ओवुलेशन करवाना। अगर आपको नेचुरली तरीके से ओवुलेशन नहीं हो रहा है, इस केस में ये इंजेक्शन लगाया जाता है ताकि आपको जल्द से जल्द ओवुलेशन हो जाए और आपको प्रेगनेंसी रुक जाए। ओवुलेशन क्या होता है? ओवुलेशन यानी बीज का बच्चेदानी में से निकलना और फैलोपियन ट्यूब में आकर रुकना। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप जितनी भी आपने मेडिसिन ली होती है वह सब फेल्योर हो जाती है और जो एग है वो ओवरी में ही रख जाता रह जाता है और कंसेप्शन नहीं होता। तो एचसीजी का एक तरीका है जिससे प्रेगनेंसी की संभावना बढ़ जाती है। एचसीजी इंजेक्शन का डोज क्या होना चाहिए? एचसीजी इंजेक्शन का डोज 5000 से लेकर 10000 के बीच में कुछ भी हो सकता है। ये जनरली आपके डॉक्टर आपके बॉडी के अकॉर्डिंग डिसाइड करते हैं। ये इंजेक्शन लगाने के बाद ओवुलेशन आपका हो जाता है और ओवुलेशन होने के बाद डॉक्टर आपको डेट्स निकाल के देते हैं जिस टाइम आपको रिलेशन बनाना है। प्रेगने उसकी वजह से आपकी प्रेगनेंसी जल्दी कंसीव हो जाती है। इंजेक्शन जनरली पीरियड के 13 या फिर 14 डेज पे दिया जाता है। अगर अंडे का साइज प्रॉपर यानी 18 से 22 mm तक हो गया है, कुछ पेशेंट का एक का साइज तेरहवें और चौदहवें दिन के पहले ही हो जाता है, उन केस में भी डॉक्टर ये इंजेक्शन पहले ही लगा देते हैं, क्योंकि हर महिला का पीरियड साइकिल अलग होता है। उनकी पीरियड साइकिल अलग होने की वजह से उनका ओवुलेशन भी अलग अलग डेज पर होता है। यह इंजेक्शन लगाने के बाद आपका ओवुलेशन 36 से 40 घंटों में हो जाता है। बहुत सी महिलाओं का क्वेश्चन होता है कि एचसीजी इंजेक्शन नुकसानदायक होता है या नहीं। तो फ्रेंड्स, एचसीजी इंजेक्शन से आपको कोई भी नुकसान नहीं होता, वो एकदम सेफ होता है।
वह आपका एग को ट्रिगर करता है और रप्चर करता है। हर महीने में अगर आपने इंजेक्शन्स लगाया तो आपको इसका कोई भी नुकसान नहीं है, क्योंकि एचसीजी इंजेक्शन एक नेचुरल हार्मोन होता है जो कि ओवल्यूशन के टाइम पर बॉडी से रिलीज होता है। और जब महिला प्रेगनेंसी कंसीव कर लेती है उस टाइम ये हार्मोन महिला के बॉडी में ऑलरेडी होता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा सेफ माना जाता है। एचसीजी प्रेगनेंसी हार्मोन होता है जो कि आपके प्लेसेंटा से रिलीज होता है और इसका मेन काम यही होता है कि जो अर्ली प्रेगनेंसी को सपोर्ट करना। क्या आपने भी ये इंजेक्शन्स लगाए हैं? कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आगे आने वाले सब नए नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। तक तब तक अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।